यह चीज से मुझे बचा रहा है कौन Fibonacci Fibonacci को डालो सीधा सीधा 30% 50% 60% का golden ratio निकालो तो Fibonacci आपको बोल रहे है जब तक देख जब तक यहाँ तूने एंटर कर लिया जब तक यहाँ पर Fibonacci का 60 concurrent से नहीं तूरता यह तब तक नहीं निकलने का तब तक यहां से नहीं निकलने का गैज आज तक अगर आपने धाई-sus रूपय पर लॉट्वाट प्रॉफिट उपक्या है K circus इसका मतलब यह है कि आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस नहीं आता है इस वीडियो में मैं जो सिखाने वाला हूं वो एक ऐसा जूबा है आपको बड़े से बड़ा टार्गेट तक वेट करना वो खुद बोलेगा कि वेट करो अभी भी रुको फिबुनाची का यूज करेंगे फिबुनाची का रिट्रे कि में हमने पूरा नीचे से लेकर होल्ड करके प्रॉफिट कमाया था छे लाग का प्रॉफिट मैंने दिखाया था और गाइस सबसे बड़ी बात यह है कि उसमें हमने स्टॉप लॉस ट्रेल करते करते मतलब मार्केट जब बढ़ता है तब वो ने एक सपोर्ट बनाता रहत है so guys video ko last तक जरूर देखिएगा यह कोई भी entertainment बॉला video नहीं है कि छोटा सा बनेगा यह थोड़ा लंबा वीडियो बनने वाला है तो last तक जरूर देखे और channel पनना यह है तो subscribe जरूर करें यह वीडियो 1 million सब्सक्राइबर्स लाने वाला वीडियो है आई ये शुरू करते हैं चोली गाइज मैं 10 जुलाई को ट्रेड कर रहा था और मार्केट में जब मैं लाइव ट्रेड कर रहा था उस टाइम पर किसी ने मुझे पूछा कि सर जो आप इतने लंबे-लंबे टार्गेट निकालते हो आप जो फिबुनाची को यूज करते हो आप जो स्टॉप लोस को ट्रेल करते हो वो हमें भी सिखाओ ताकि हमें भी आप जैसा ही मार्केट में होल्ड करने का एक जो कन्फरमेशन है वो मिल सके तो इस पूरे वीडियो में आप लास तक देखने के बाद आप अपसे बड़ ट्रेलिंग स्टॉप लोस यही मतलब आज के दिन का साथ जो मतलब साथ टॉपिक्स पर मुझसे वीडियो बनाने के लिए बोला गया था उसमें से सेवेंथ वाला बहुत इंपोर्टन्ट है इसलिए मैं इस वाले वीडियो को सबसे पहले आपके लिए बना रहा हूँ दो फैक्टर इंपोरठन्ट एए एक क्या है एक क्या है गेस कर सकते हो एक है फिबोनाची रींटेस्परbooks फhrvas फिबोनाची रीट्रेस्मींट दूसरों क्या है पूछ्च बता सकतते हो अभी बताता ओं दूसरा वाला के लिएड करो तब ही पता चलेगा तो गाईस देखो तो market ना, सब छोड़ते हैं, अभी फिलाल देखो, market में मानलो, यहां पर एक entry करते हैं, breakout entry वगर आपको पता ही है, अगर आपको नहीं पता है, कैसे entry करते हैं, कैसे wait करते हैं, hold करते हैं, कैसे आपका target निकालते हैं, stop loss trail कैसे करते हैं, तो stop loss selling का video है, तो आपको अगर सारे चीजे जानकरी चाहिए, तो eye button को check करो, top right corner पर eye button को check करके आपको पता चल जाएगा, कि आखिर कैसे आप stop loss perfect stop loss लगा सकते हैं, होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, यह सारा चीज, पहले आपको इसका एक, मैं demo दे देता हूँ, मैंने यहां पर enter किया sir, आपको पता है अभे कभी भी न, breakout पर enter नहीं करता है, breakout के बाद retest होना ज़रूरी है, retest हुआ, अभे ने कर दिया entry, और उसके साथ साथ अभे के सभी स्टुडेंट्स ने भी एंटर कर लिया live में, अब बात यह है कि एंटर कर लिया sir, मैं तो sir इतना चोटा इतना उपर तक जाता ही नहीं हूँ, मैं तो छोटा सा चोटा सा टार्गेट लेकर exit कर जाता हूँ, मुझे पता है, 1000 रुपए, 700 रुपए, 800 रुपए per lot profit आप लेकर डर के मारे exit कर जाता हूँ, तो उसी के वज़े से मैं आपके लिए यह चीज लेकर आया हूँ, कि जब आप entry कर जाता हूँ जिस level से आपका entry हुआ है वह एक swing low बना हूँ है, यहां से मैंने क्या किया, पहला चलते चलते market में, मैं तब तक exit नहीं करूँगा market से, जब तक market करना उपर के तरफ market बढ़ते बढ़ते जब तक नीचे के तरफ market नहीं आता है, जैसे ही यहां पर आपको दिख रहा है, यह entry हमने यहां पर किया है, market बढ़ते बढ़ते नीचे के तरफ एक बार भी नहीं आया, यह वाला candle अचानक से नीचे आ रहा है और मुझे धड़पर धड़पर हो रहा है दिल में, कि भाईया रुकू या exit कर जाओ, रुकू या exit कर जाओ, रुकू या exit कर जाओ, market क्या loss करने वाला है, यह चीज से मुझे बचा रहा है कौन, Fibonacci, Fibonacci को डालो, सीधा-सीधा 30%, 50%, 60% का golden ratio निकालो, निकालने के बाद आपका stop loss होगा 60% के नीचे, मतलब क्या है, भाईया 100 trades अगर market उपर जाकर नीचे आता है ना, 100 में से 90 trades में, Fibonacci के 60% को चुकर, market उपर भाग जाता है, ट्रैंपुलीन बोला जाता है इसको, तो Fibonacci का retracement पर आपको इस लेवल पर एक तगड़ा profit मिल सकता है, यहाँ पर entry करने के बाद, यहाँ पर 60% के retracement पर हमें, यहाँ पर hold करना है और इसके नीचे stop loss लगाना है, ठीक है, normally मैं आपको ना, नया front testing करके, front testing करके मैं stop loss, trailing stop loss सिखाता हूं, ठीक है, चलो, तो मालनो मैं यहाँ पर entry करूंगा, ठीक है, मालनो यहाँ पर मैं इसका entry करूंगा, आर पर क्या बोलते हो, मालनो मैं यहाँ पर एक इन्ट्रीं कर रहो हूं, इसको front test करना बोलते हैं, तो मैं यहाँ पर, यह stop loss लगाया at least यहां तक का मेरा target है 40 point का target मतलब आपको per lot 2500-3000 भी दे सकता है अगर premium अच्छा हुआ तो ठीक है चलो देखते है ओके मस्त बड़िया लंबा सा candle बना है अब तो आप सोचोगे भाईया 1000 उपे per lot profit हो रहा है exit कर जाते है नहीं सर वहीं पर मैं बोलूँगा रुख जाओ अभी भी रुख जाओ बड़ा profit और आने वाला है अगर एक लंबा candle बना है यहां तक अगर आप लोग आ गये हो तो most important secret जो मैं बताने वाला था वो अब मैं बताने जा रहा हूँ कि आप stop loss trail इसलिए करोगे because because of this तो पहले अप नीचे जाओ comment section पर लिखो yes sir I have reached yes sir I have reached मुझे पता चल जाएगा कि यहां पर किसने किसने इस चीज को सीखा है भाया यह एक secret है यह एक psychological secret है कि आप सोचो एक बार कि इतना लंबा अच्छागासा candle बना है यह candle ने अच्छागासा bullish close किया है ठीके अब आपको मन कर रहा है और यह exit कर जाओ market कहीं नीचे ना जाएगा these guys होता है market नीचे आता है 10 बार में से एक बार या दो बार इतने बड़ एक candle के बाद भी market नीचे आ जाता है दो बार हो सकता bearish engulfing pattern पर bullish engulfing pattern पर बहुत कम होता है but but यहाँ पर इस situation पर यहाँ पर इस situation पर आपको दिख रहा है कि बड़िया सा breakout हुआ है बहुत लंबा candle बना है है ना लंबा सा candle बना है यहाँ पर आप exit नहीं करोगे छोटा profit लेकर exit नहीं करोगे यहाँ पर वेट करोगे अगर market नीचे आ रहा है candle नीचे आ रहा है मुझे अब तो डर लगने लगा है आपको तो अब डर लगने लगेगा कि अरे भाईया क्या करे market तो नीचे आ रहा है जब तक यह swing high नहीं तूटता है तक तब Fibonacci का यह वाला level रहेगा by the way Fibonacci के मैं setting दिखा देता हूं कुछ देर के लिए यह setting देख लो guys इस setting को आपको क्या करना है copy कर देना ठीक है screenshot ले लो ठीक है okay अब मैं आगे का देखता हूं क्या market नीचे अपने Fibonacci को respect करता है ओ भाई साब क्या किया market ने 30% को respect किया properly 30% को respect किया तो मुझे पता था कि मेरा Fibonacci यहां तक है 30% को proper respect किया अच्छा फिर से देखते है market क्या कर रहे है ठीक है proper 30% को respect करके market उपर गया अब market फिर से नीचे आ रहा है अब की बार मेरा Fibonacci का लेवल है यह वाला अब नीचे है मेरा stop loss मेरा stop loss ट्रेल हो चुका है मेरा stop loss ट्रेल हो चुका है मेरा stop loss यह है अब market इतना है तक यह तक आग गया तो यहбаं कर। इस षुञ ओंग यह रहा मेरा stop loss इस नीचे 18,79 के नीचे मैं अब और hold करूँगा ठीक है देखते हैं क्या होता है Fibonacci पर आ रहा है Fibonacci पर आ रहा है क्या हुआ 50% 60% को छूकर market पूरा का पूरा stop loss हमारा ले लिया इससे हमें क्या हुआ गाई इससे हमें एक चीज पता चला कि जब आप trailing stop loss कर रहे हो जब आप trailing stop loss कर रहे हो तब आपको यह जो Fibonacci है यह आपको perfect time पर exit करवा देगा यहाँ पर आप exit कर जाते यहाँ पर आप exit कर जाते इतना quantity है आप यहाँ पर exit कर जाते at least इतना बड़ा movement आप Fibonacci की वैसे रोक लिया यहाँ पर दो difference है एक मैंने यह छोटा सा swing पकड़ा और एक swing हम यह भी पकड़ सकते थे पर proper 60% का swing इसने retest किया तो आपका फिर से stop loss यह हो जाता यह हम लोग बहुत कम बार use करेंगे यह मेरे साथ live back कर trade करोगे तब पता चल जागा कि मैं कब बड़े वाले swing का Fibonacci यूज़ करता हूँ और कब छोटे वाले swing का Fibonacci यूज़ करता हूँ दोनों में huge difference है छोटे वाले Fibonacci का swing अगर मैं यूज़ करता हूँ तो मेरा stop loss यही तक है अब बड़े वाले का मैं अगर यूज़ करता हूँ आपको कैसे stop loss को trail करना है stop loss trailing पर और भी वीडियो आएंगे आप देख रहे हो 60% पर आपका market बहुत अच्छे से respect किया और उपर गया और उपर गया चलो एक और back testing या front testing हम लोग देख लेते हैं ठीक है अगर आपको पसंद आ रहा है वीडियो तो एक बार मैं जब तक पीछ million subscriber तक लेकर जाएंगे ठीक है चलो यह सारे चीजे जो भी मैं आपको बता रहा हूं यह सारे चीजे मैं खुद market में trade करके profit करके आप लोग को बता रहा हूं ठीक है खुद मैं यह सारे चीजे खुद live मैं बैट कर ट्रेट करता हूं आपके साथ ठीक है यहां पर जैसे अग पूरन चीजे तक का पुट हूँ है लितम आए भी मैं फिर फ्रेंटेश करता हूं यहां मार्केट में हमने qt active कर लिया PT2 क्रने के बाद क्या करना है ओके, मार्केट अच्छा गासा नीचे आ रहा है, जैसे उपर के तरफ जाएगा फिर दुबारा, मुझे डल लगने लगेगा, क्या मार्केट नीचे जाएगा कि नहीं जाएगा, मार्केट नीचे जा रहा है फिलाल तो, फिलाल तो अच्छे से नीचे जा रहा है, अच्छे स से नहीं तूटेगा तब तक रूखेगा गिर्टेवे मार्केट में आपको फिबनाची उपर से नीचे का लगाना चाहिए ठीक है उसके बाद देखते हैं क्या मार्केट इस 60% को रिस्पेक करके मुझे और बड़ा प्रॉफिट देता है हाँ जी देता है 60% पर मार्केट गाप डाउन हो गया ठीक है वहाँ पर थोड़ा सा मनुपलेशन आया बट वह अच्छे से प्रॉफिट दिया नीचे के तरफ का ठीक है तो ऐसे ही आपको प्रॉफिट पर स्टॉप लॉस टेल करना है अच्छा स्टॉप लॉस टेलिंग स्ट मानी मैनेजमेंट भी है वो भी समझ लो ठीक है मेरा मनी मैनेजमेंट भी है वो भी समझ लो तो trailing stop loss पर मानलो आपने यहाँ पर enter किया मानलो यहाँ पर आपने enter किया ठीक है यहाँ पर ही देख लेते हैं ठीक है यहाँ पर यहाँ पर क्या हुआ था market ने gap up open किया gap up open किया यह actually कोई stop loss अंडिंग नहीं है यह gap up open किया यह दूसरे दिन का head rate इसलिए gap up open करते भी नीचे आया ठीक है यह फिबुनाची का zone था market ने इसको selling दिया ठीक है अच्छा सुनो अब यहाँ पर मेरा money management यह कहता है कि देखो market में हमने enter किया ठीक है enter किया ठीक है और enter करने के बाद हमेना previous swing का low अगर market नीचे के तरफ का हमें put में profit हो रहा है तो put side में previous swing का low हमारा first target होगा second target हमारा trail करते देंगे कैसे trail करेंगे यह जैसे ही market ने अच्छा का सा profit किया हमने exit कर दिया उसके बाद वाले जो stop loss है वो हमारे इस Fibonacci के 60% के उपर रहेगा आपको थोड़ा सा और दिक्कत हो रहा हूँ तो मैं फिर से आपको समझा देता हूँ मालनों यहां पर हमने इस वाले पर entry किया ठीक है इस वाले पर हमने इंट्री किया इस level पर ठीक है इस वाले candle पर हमारा entry हो चुक है इस वाले candle पर हमारा entry हो चुक है ठीक है और यह हमारा world smallest top loss ठीक है world smallest top loss और मैं यह पुरा वो कर लेता हूँ यह रहा world smallest top loss हमारा ठीक है तो इस level पर मान लो market में हमने इंटर कर लिया और Fibonacci कैसे क्या बचाएगा हमें ठीक है market तो देखो ठूते ही एकदम से नीचे गिरिया इसमें कुछ पता नहीं चलेगा आपको यह एकदम से बह गया है Fibonacci आपको इंटर करने के बाद कहां तक मान लो हम इस वले पर is वहले ःवर्सल पर हमने empez इंटर किया ठीक है इस वालेAbsल मान लो हमने इंटर किया इंटर करने के बाद हमारा कैसा डně आपको डर्ड लगने लगा फिर रोपर या फिर फिर प्लीक को लगाना है यहां से यहां तक लगाया फिर रुग जा पी भी रुग जा जब जब मार्केट जब तब तक Fibonacci का respect नहीं करता है, तब तक आपको रूपना है, ठीक है, तब तक आपको रूपना है, माल लो, यह जो Fibonacci होता है, यह यूज करना चाहिए, कौन से लेवल पर, जब market थोड़ा सा sideways है, जब market में मुमेंटम थोड़ा सा कम है, अगर मुमेंटम जादा रहता है, त तो abstract entry पर आपको सिधा सिधा एक बारी में target में जाएगा, जैसे ही यहाँ पर, आपने एंटर कर लिया, एंटर करने के बाद अचानक से market इस लेवल से नीचे आया, आपको क्या करना है, swing low to swing high का, आप पूरा Fibonacci लगाओगे 60% यह, तो Fibonacci आपको बोल रहा है, जब तक तुने एंटर कर लिया, जब तक यहाँ पर Fibonacci का 60% नहीं टूरता है, तब तक नहीं निकलने का, तब तक यहाँ से नहीं निकलने का, तो यहाँ से आप जैसे ही market इसको छुएगा, market एकदम से pump करेगा, फिर market उपर गया, उपर जाकर फिर से नीचे के तरफ का momentum लगाया, कहां से, यहां से, इस वाले level से, तो इस वाले hyper मैंने Fibonacci को लगाया, और अब की बार trailing stop loss इसके नीचे, 60% के नीचे, पहले यहाँ पर था, अब की बार यहाँ पर हो गया, आप देख रहे हो, तो ऐसे आप market में entry करके profitable trader बन सकते हो, ठीके, profitable trader आप बन सकते हो, फिर पूर swing का यह वाला रहा, 60% को market छूते ही उपर गया, तो आप Fibonacci को use करके market में hold कर सकते हो, ठीके, Fibonacci को use करके, आप market में hold कर सकते हो, guys, मैंने Fibonacci पर बहुत detail में explanatory videos बनाया है, आप उनको जरूर चेक करें, ताकि आपको यह profitable trades आप मिस ना करें, ठीके, नीचे वाला trades देख जादा role नहीं है, आपको hold करने की जरूरत नहीं था, market सिधा-सिधा नीचे ही गिरा है, कोई दिक्कत नहीं है, Fibonacci हम लोग तब use करेंगे, जब market, हमने call by के market उपर जाते हैं, अचान अचा नीचे आ रहा, आपको डर लगने लगेगा, और exit कर जाते, वो चीज़ पर Fibonacci आपको help करेगा, guys, I hope कि आपको यहां तक कुछ समझ में आया होगा, अगर कुछ भी doubt हो, थोड़ा सा और मुझे explain करना होगा, तो आप जरूर comment section भर दो, spam कर दो भर भर के, sir, और थोड़ा सा detail में, और थोड़ा सा detail में, और detail में करूंगा, मैं, और इस video का likes का target है, 10,000, thank you so much मेरे साथ, सुबह, daily, 9 बजे, live, जरूर जोड़ना, live trading करते हैं, जो चीजे सिखाता हूं, उहीं चीजों को live में, market में, कैसे use करके profit करते हैं, वो चीजे हम लोग live देखते हैं, thank you so much, guys,